केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया इन दिनों ग्वालियर प्रवास पर हैं। यहां उन्होंने कार्यक्रम के बाद पत्रकारों से बातचीत करते हुए चंद्रयान-3 की सफल लैंडिंग के लिए सभी को बधाई दी।
है। जिस कांग्रेस पार्टी ने।
वहीं दिग्विजय सिंह की भी औकात दिखाते हुए निशाना साधा। सिंधिया ने चंद्रयान-3 को लेकर कहा कि ये एक अद्भुत क्षण है। भारत का तिरंगा आज चांद पर गाड़ कर हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, हमारे इसरो के वैज्ञानिकों और संस्था ने भारत का नाम विश्व पटल पर ही नहीं बल्कि पूरी सृष्टि में उजागर किया है। उन्होंने कहा कि मैं सारे वैज्ञानिकों को बधाई देना चाहता हूं और विश्वास दिलाना चाहता हूं कि विज्ञान और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में भारत अब अग्रसर होगा। वहीं ज्योतिरादित्य सिंधिया ने दिग्विजय सिंह पर निशाना साधते हुए कहा कि भारत की तस्वीर और भारत की तकदीर को ठेस पहुंचाना दिग्विजय सिंह की आदत है। ऐसे अनेक प्रमाण हैं। आज जब भारत का नाम विश्व में ऊंचा हो रहा है तो कांग्रेस की यह विचारधारा भारत माता को नीचा दिखा रही है। उनकी प्रवृत्ति में कब परिवर्तन आएगा? वहीं सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर भी ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि सर्जिकल स्ट्राइक होती है तो प्रश्न आर्मी पर किया जाता है। भारत के बाहर जाते हैं तो दो इंडिया की बात करते हैं। यह सोच देश बनाने की नहीं बल्कि देश तोड़ने की सोच है। इसका करारा जवाब प्रदेश की जनता आने वाले समय में देगी। क्या कहा था दिग्विजय सिंह ने? सीहोर के बुधनी पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने चंद्रयान को लेकर कुछ बड़े बयान दिए थे। मीडिया से बात करते हुए दिग्विजय सिंह ने कहा था कि हमें उम्मीद है कि चंद्रयान की लैंडिंग में हम सफल होंगे और इसरो आज की संस्थान नहीं है, इसे जवाहरलाल नेहरू और इंदिरा गांधी द्वारा स्थापित किया गया था। हमें गर्व है कि वैज्ञानिकों ने चंद्रयान को चंद्रमा तक पहुंचाया। जिन वैज्ञानिकों ने चंद्रयान को सफल बनाया उन वैज्ञानिकों का सत्रह माह से वेतन नहीं मिला। प्रधानमंत्री से अनुरोध है कि वैज्ञानिकों को वेतन दिया जाए। दिग्विजय सिंह के आरोपों पर बीजेपी ने पलटवार किया। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने कहा कि आज मैं बहुत मन की पीड़ा के साथ कहना चाहता हूं कि यह दुर्भाग्य ही नहीं है, देश के खिलाफ साजिश है। क्या हिम्मत है आपकी, जब हमारे वैज्ञानिक इतनी अथक मेहनत करके चंद्रयान के अंदर ऐसे प्रयोग किया, दुनिया के इतिहास में पहली बार वैज्ञानिकों ने इतनी बड़ी सफलता हासिल की है। वीडी शर्मा ने कहा कि हम सबको उनके लिए दुआएं करनी चाहिए, हम सबको उन्हें कहना चाहिए कि मिशन सफल हो। इसके लिए पूरे देश के 140 करोड़ लोग लगे हैं। यह महाराज कह रहे हैं कि उनका वेतन नहीं मिल रहा, शर्म इतनी आनी चाहिए आपको। लेकिन आज तो हमारे लिए खुशी का दिन है, दुनिया के लिए खुशी का दिन है। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि वैज्ञानिकों के लिए खुशी का दिन है जब चंद्रयान-3 सफलतापूर्वक लैंडिंग की ओर अग्रसर है और जब यह दुनिया के अंदर इतिहास बनेगा। दिग्विजय सिंह, अगर आपको इस प्रकार की चीज़ों में ही आनंद आता है, भारत को बदनाम करने में ही आनंद आता है।